भविश्य मालिका के अनुसार आकासु बज्र पोडी बोल बोड जाली देब भूमोंड़ अर्थ आकास से वज्र गिरेगा एवं भूमंडल को जलाकर राख कर देगा बिजली कड़कने की आवाज से हर कोई भैवित हो जाता है पर मेरे मन में एक प्रश्न है कि आधे घंटे के समय सिमा के अंदर एक ही स्तान में कितनी बार बिजली कड़क सकती है एक बार दो बार चलो दस बार और बढ़ा देते हैं सौ बार हजार बार आप सोच रहे होंगे कि ये इनसान पागल हो चुका है पर पागल में नहीं आप होने वाले हो क्योंकि ओडिसा के भदरक जिल्ले मिस्तित वासुदे पुरंचल में केवल आधे घंटे के अंदर ही प जय और पराजय का विचार छोड़ के करतव्य पर्ध्यान दो तर अपने आप दू हो जाएगा 5400 बार बिजली का कड़कना वो भी एक ही अंचल में वो भी 30 मिनिट के अंदर क्या ये आपको सामान्य लग रहा है कौली से सोबेला होई लाणी निकटा बेलो थाओ थाओ हुओ ही सामधान अर्थ कल्यू का अंद निकट है समय रहते ही हो जाओ सावधान पिछली रात से ओडिसा के लोग वासुदे पुरंचल में घटी घटना से अत्यंत भैभी थें लगातार 5400 बार बिजली का कड़कना किसी भी वेक्ती के कान खड़े कर सकता है अभी तक 5 लोगों की मृत्यू हो चुकी है बाकी नुकसान का पता लगाया जा रहा है प्रकृती हमें बार बार अंत की सतर कवानी दे रही है आज जेसे जेसे जिस तर के प्राकृतिक आपदाय हो रही है वेसा पहले कभी न हुआ था और मैंने भी आप सब को कहा था कि जेसे ही हमारा नया वर्स आरंब होगा भारत में प्रकृती बड़े विनास लिला की रचना करेगी और आज का चित्र आप सब के सामने है छेसो वर्स पुर्वलिखित ग्रंथों की माला भाविश्यम मालिका के माध्यम से गुरू अच्चूतानंद जी ने कहा है कि 2023 के वर्स में भारत के अंदर बड़े बड़े प्राकृतिक आपदाएं अवस्य होंगी भूकंप, बाड, तुफान, एवं सुनामी का सबसे बड़ा खत्रा है इस वर्स की गर्मी पिछले सभी रेकौर्ड को तोड़ देगी पर ज्यादा दिन तक नहीं रहेगी ग्लोबल वर्मिंग के कारण संपोर्न रितु चक्र आज बिगड चुका है यानि ऐसा कह सकते हैं कि मनुष्य खुद जिम्मेदार है अपने अंत के लिए चाहे प्राकृतिक हो या महप्रभु जगनात जी हो मानव सभ्यता को सभी दिगों से लगातार संकेत मिलते जा रहे हैं साथ ही उन संकेतों का प्रमान भविश्यम मालिका के ग्रंथों में वर्नित है इसी बिजली वाले घटना को याद रखिएगा क्यूंकि कुछी दिनों के अंदर एसी घटनाओं की खबर भारत के अन्य राज्यों से भी मिलने वाली है मैंने अन्य को बार कहा है कि 2023 के लिए भविश्यम मालिका में एसी एसी घटनाओं के बारे में लिखा गया है जिसकी कलपना भी किसी ने ना की होगी घटनाएं तो होती रहेंगी पर क्या हम उस अंत के काल खंड के लिए प्रस्तुत हैं कही हम उस माया यानी इल्यूजन में फसे हुए तो नहीं हैं कही हम गलत रस्ते पर तो नहीं चल रहें विचार तो आप ही को करना पड़ेगा जै जगनात जै पंचसखा जै हिंद